आज के इस चटक सुनहले रंग के साथ हम आपके लिए लेकर आए हैं ये कवित्री गोष्ठी, जिसमें देशभक्ति के रंग बिखेरने के लिए हमारे साथ हैं मनीषा श्रीवास्तव, शिल्पी दिवाकर और साधना श्रीवास्तव। तो आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है और शुरुआत करने जा रहे हैं मनीषा जी से।
दिव्या बहन, बचपन से ही देश के प्रति हमारा जो रुझान है, देश प्रेम है, उसको हम कभी-कभी कविताओं में समेट लेते हैं। तो एक छोटी सी कविता हम आपके सामने सुनाने जा रहे हैं।
स्वागत है।
आया प्यारा गणतंत्र, स्वागत है स्वागत है। जीवन सुखमय बसंत, आज रंग बस रंग, लोक रंग, राग रंग, खास रंग, जीवन है मधु तरंग। आया प्यारा
बहुत सुंदर।
बहुत बढ़िया।
गणतंत्र, स्वागत है स्वागत है।
बहुत सुंदर, बहुत सुंदर।
नव तरंग नव विहंग, सप्त सुर अनंत, हर शख्स मैं आनंद, गुंजित कोकिल अनंत, आया प्यारा गणतंत्र, स्वागत है स्वागत है।
स्वागत है।
आँखों में लिए स्वप्न वसुधा मतवाली है, जो कुछ था अव्यक्त धरा कहने वाली है। प्यारा विहान है न्योछावर जान है, मेरा देश मेरा अंग, आया प्यारा गणतंत्र, स्वागत है स्वागत है।
वाह,
अब कहीं न है त्रिशंकु पूर्ण जलाधारी है, हम करेंगे देश हित बारी हमारी है। अर्थपूर्ण स्वल्प है न कोई विकल्प है, कह गया है हर युवा, देश के हित में जिया देश के लिए मरा। भारी इतिहास में गूंजा था प्रबल शंख, दे दी थी जान जब युवाओं ने असंख्य। माता की खातिर जो मिट गए थे प्यारे जन, आज है सलाम खास जिन्होंने हमें दिया भारत स्वतंत्र भारत स्वतंत्र। आया है गणतंत्र प्यारा गणतंत्र, स्वागत है स्वागत है।
स्वागत।
स्वागत। बहुत सुंदर।
मनीषा जी, बहुत सुंदर अभिव्यक्ति आपने अपनी कविता के माध्यम से सबके समक्ष रखी और सचमुच हम सभी रोमांचित हो जाते हैं जब भी हमारा ये राष्ट्रीय पर्व आता है। और हम कोशिश भी यही करते हैं कि हम ये भाव खुद के लिए तो रखें ही, ये आगे बढ़ें, इसके लिए हम किसी ना किसी तरीके से प्रयासरत रहते हैं और यही प्रयास कविताओं के माध्यम से है। और अब हम स्वागत करते हैं साधना जी का।
धन्यवाद। गणतंत्र दिवस की आप सभी को शुभकामनाएं। साथियों, आज हम हैं स्वतंत्र और हमारा अपना है गणतंत्र। लोकतंत्र ही हमारा है मंत्र। हमारे संविधान में अधिकार और कर्तव्य की लिखी हुई है कहानी। याद होनी चाहिए हम सभी को मुंह जुबानी।
बिल्कुल।
क्या बात है।
बिल्कुल सही है।
और इस तंत्र को बनाने के लिए कुर्बान कर दी थी वीर शहीदों ने अपनी जवानी।
पर साथियों, आज हम अपने अधिकारों के प्रति तो हैं सचेत, पर कर्तव्यों को विस्मृत करते जा रहे हैं, इस बात का हमको होता है खेद।
बिल्कुल
तो इसी भावनाओं पर मेरी कविता है, तो सुनिए। भारतवासी देखो तुम हो कितने स्वतंत्र, भारत देश का अपना न्यारा है गणतंत्र, न्यारा है गणतंत्र। सत्तर साल पुराना है हमारा यह गणतंत्र, इस तंत्र में मिले हमको सफलता के मंत्र, सफलता के मंत्र। भिन्न भिन्न धर्मों का है यह एक गुलदस्ता, भारत देश के दिल में बसती है समरसता, बसती है समरसता। अखंड भारत है हमारा, तिरंगा है पहचान, शान तिरंगा जान तिरंगा, करते सब सम्मान, करते सब सम्मान। एक विधान एक निशान, जनगण मन है गान, भारत देश के वासी करते इसका सब गुणगान। भारत देश का अपना न्यारा संविधान, अधिकार और कर्तव्यों का हो सभी को ज्ञान, हो सभी को ज्ञान।
बहुत सुंदर, बहुत सुंदर।
पढ़ो संविधान भारत का लिखी हुई इबारत, पढ़ो संविधान भारत का लिखी हुई इबारत, इसके पद चिन्हों पर चल सुरक्षित रहे इमारत, सुरक्षित रहे इमारत। अधिकार और कर्तव्यों का है अटूट बंधन, याद रहे कर्तव्य सभी को गाएँ जनगण मन। ज्ञात हो अधिकार सभी को, याद हो जुबानी, याद हो अधिकार सभी को, याद हो जुबानी।
याद हो जुबानी,
भूल गए कर्तव्य यदि तो होगी यह नादानी, भूल गए कर्तव्य यदि तो होगी यह नादानी।
होगी ये नादानी,
भारतवासी देखो तुम हो कितने स्वतंत्र, भारत देश का अपना न्यारा है गणतंत्र, न्यारा है गणतंत्र।
है गणतंत्र।
तो साथियों, हमको अपने अधिकार और कर्तव्य दोनों ही याद रखने हैं।
बहुत सुरीला था।
बस इसी भावनाओं पर थी मेरी कविता।
और यही वो विधा होती है, कविताओं की विधा इतनी समृद्धशाली है, इतनी सशक्त है कि ये वाक्य वहाँ काम करते हैं जहाँ तलवार भी काम नहीं करती, जहाँ शक्ति भी काम नहीं करती है।
नहीं।
और ऐसे ही भावों के साथ हम आमंत्रित कर रहे हैं अब शिल्पी दिवाकर को।
धन्यवाद दिव्या जी।
आप सभी को सबसे पहले गणतंत्र दिवस की बहुत शुभकामनाएँ। इस वर्ष हम इकहत्तरवां गणतंत्र दिवस मना रहे हैं और आज विकास के जिन पायदानों पर भारत देश खड़ा है, उसमें हमारे स्वतंत्रता सेनानियों और संविधान के निर्माताओं का अविस्मरणीय योगदान है। इसीलिए हम आज उन सभी व्यक्तियों को याद करते हुए कोटि-कोटि नमन करते हैं, जिनके अथक प्रयासों से आज हम स्वतंत्रता की ताज़ी हवा में सांस ले रहे हैं और विकास के हिंडोले का आनंद ले रहे हैं। आज की कविता उन्हीं सारे पूजनीय व्यक्तियों को समर्पित करते हुए मैं ये बताना चाहती हूँ कि इस कविता को लिखने की मुझे भारत के संविधान की प्रस्तावना बहुत पसंद है, क्योंकि यह संविधान की आत्मा है और देश के प्राण है।
जी। बहुत अच्छी बात।
इसीलिए मैंने इस कविता में भारत के संविधान की प्रस्तावना में प्रयुक्त शब्दों को ज्यों के त्यों लिखने की कोशिश की है, ताकि हम समझ सकें कि हमारे संविधान की भाव क्या है, उसकी आत्मा क्या है।
स्वागत है, स्वागत है आपका।
बहुत सही है, बहुत सही,
सुनाइए।
सुनिए। हम भारत के लोगों ने संविधान बनाया विशेष है, संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न है हम, लोकतंत्र हमारा देश है। गणराज्य के हम सब वासी हैं, हम नहीं किसी के अधीन हैं, गुलाम नहीं किसी देश के हम, हम सभी तरह से स्वाधीन हैं। समाज के कई कई रंग यहाँ पर न्याय के सब जन भागी हैं। अर्थव्यवस्था हमारी विकासशील है, पर सब जन हितकारी है। हर गांव मोहल्ला गली यहाँ राजनैतिक न्याय से सवारी है। स्त्री पुरुष सब समान यहाँ, मत देने के सब अधिकारी हैं। रख सकते हैं सब जन यहाँ स्वतंत्रता से अपने विचार।
बहुत सुंदर।
इस देश ने हमें दी है अभिव्यक्ति की आज़ादी अपार।
बहुत सुंदर,
विश्वास करें हम सभी धर्म पर, उपासना के सब खुले हैं द्वार। स्वतंत्रता की नदी में भारतवासी हम सरोबार। प्रतिष्ठा और अवसर की समता व्यक्ति की गरिमा ज़रूरी है। व्यक्ति से भी ऊपर यहाँ राष्ट्र एकता सर्वोपरि है। हम सब भारतवासी बंधुत्व के लिए संकल्पित हैं। आओ इस गणतंत्र दिवस पर हम सभी निभाएं ये शपथ। मेहनत हमारा धर्म बनेगा, मजबूत रहेगा प्रगति पथ। भारत देश के इस मंदिर में मन्नत का धागा बांधेंगे। संविधान को हम ही पूजेंगे, इसे गीता और कुरान मानेंगे। धन्यवाद।
बहुत ही सुंदर कविता।
बहुत सुंदर कविता।
बहुत अच्छी सी भावनाएँ आपकी समाहित हैं और जो भी हमारी संविधान में लिखा है उसको बहुत ही सहज और सटीक शब्दों में आपने यहाँ पे प्रस्तुत किया और निश्चित रूप से ये शब्द जो हैं हमारे मन स्थल तक ज़रूर पहुँचेंगे।
की प्रस्तावना में। धन्यवाद।
और एक बार फिर से हम मनीषा जी को आमंत्रित करते हैं आपकी अपनी रचनाओं के साथ।
धन्यवाद दिव्या। ये रचना शहीदों को समर्पित है, जिनके कारण हम आज बहुत अच्छे से, बहुत प्रेम से, सद्भावना से रह रहे हैं। सादर है, अभिनंदन है, है वीर तुम्हारा वंदन है। हे वीर अलभ्य प्रणाम तुझे, हे वीर अलभ्य प्रणाम तुझे। हर क्रंदन को रुकवाए थे, हर कुल के तुम चंदन थे। माता बहनों को छोड़ ललन खातिर देश शहीद हुए। मासूमों के पिता शहीदों मातृभूमि तुम जीत लिए। सादर है, अभिनंदन है, हे वीर तुम्हारा वंदन है, हे वीर
बहुत बढ़िया।
बहुत सुंदर।
तुम्हारा वंदन है, हे वीर अलभ्य प्रणाम तुझे। आज युवाओं के तुम दर्पण, आज युवाओं के तुम दर्पण, किया वीर तुमने सब अर्पण।
कि तुम दर्पण।
आर्तनाद को मिटा दिया, कैसे दूं तुमको धन्यवाद। करते तेरी जय निर्विकार, गिरि नभ तक छाया हर्षवाद। कैसे दूं तुमको धन्यवाद, हे वीर अलभ्य प्रणाम तुझे, हे वीर अलभ्य प्रणाम तुझे। तुमने सीना ठोका वीर, बदली भारत की तकदीर। तुमने छोड़ी पूरी माया, भरी जवानी रण में आया। बिना लोभ के प्राण गंवाया, हे वीर अलभ्य प्रणाम तुझे, हे वीर अलभ्य प्रणाम तुझे। अरु प्रणाम तेरी जननी को, अरु प्रणाम तेरी जननी को, जिसने वीर सुपुत्र को जाया। सादर है, अभिनंदन है, हे वीर तुम्हारा वंदन है, हे वीर अलभ्य प्रणाम तुझे, हे वीर अलभ्य प्रणाम तुझे।
बहुत बहुत ही अच्छी कविता और हम सभी इस बात से कभी भी नहीं अलग हो सकते कि आज हम जिस स्थिति में हैं उसके पीछे बहुत सारे हमारे शहीदों का वो अथक
बहुत बहुत सुंदर।
योगदान है।
प्रयास है, वो योगदान है जिन्हें हम किसी भी हाल में कभी भी भुला नहीं सकते। तो उनको प्रणाम करते हुए आगे बढ़ते हैं और आमंत्रित करते हैं साधना जी को।
धन्यवाद। इस कविता के माध्यम से मैंने कुछ अधिकार और कर्तव्यों को याद दिलाने की कोशिश करी है अपनी कविता से। तो मेरी कविता है गणतंत्र दिवस।
गणतंत्र दिवस के इस पर्व पर हमको यह बतलाना है, हमें मिले अधिकार बहुत पर कर्तव्य याद दिलाना है। हमें मिले अधिकार बहुत पर कर्तव्य याद दिलाना है। हम इस देश के नागरिक, यह देश हमें संवारना है, यह देश हमें संवारना है। हुआ संविधान लागू इस दिन, हुआ संविधान लागू इस दिन, जनता का अब होगा हर दिन, यह निश्चित किया था इस दिन। ऊंच नीच का भेद न होगा, अमीर गरीब की खाई न होगी, हमको यह याद दिलाना है। हमें मिले अधिकार बहुत पर कर्तव्य याद दिलाना है, कर्तव्य याद दिलाना है।
सही कहा आपने।
सब नागरिकों को मिलकर जनगण मन गीत गाना है। हम गणतंत्र के नागरिक, यह तंत्र हमें चलाना है। हमें मिले अधिकार बहुत पर कर्तव्य याद दिलाना है, कर्तव्य याद दिलाना है। हमें अधिकार मिला था इस दिन, हमें अधिकार मिला था इस दिन, जाति धर्म का भेद न होगा। हमें अधिकार मिला था इस दिन, जाति धर्म का भेद न होगा।
जाति धर्म का भेद ना होगा।
सोने की चिड़िया था जो देश, उसका बदल गया परिवेश। सोने की चिड़िया था जो देश, उसका बदल गया परिवेश। गंगा यमुना बहती जहाँ पर, बह रहा है खून वहाँ पर, बह रहा है खून वहाँ पर। हमको अपना देश बचाना होगा, हमको अपना देश बचाना होगा, यह भाव सभी में जगाना होगा। प्रेम भाव से बंधे सभी जन, प्रेम भाव से बंधे सभी जन, यह पाठ सभी को सिखाना होगा, यह पाठ सभी को सिखाना होगा। हमें मिले अधिकार बहुत पर कर्तव्य याद दिलाना है,
दिलाना होगा।
बहुत सही, बहुत सुंदर, बहुत अच्छा।
कर्तव्य याद दिलाना है। धन्यवाद।
बहुत अच्छी सी कविता सुनाई साधना जी ने। प्रेम भाव से हम सब आपस में जुड़े रहें, आगे बढ़ते रहें, यही हम सबका प्रयास होना चाहिए और यही हमारा कर्तव्य भी है। और अब अपनी भावनाओं को कविता के रूप में लेकर आ रही हैं शिल्पी दिवाकर।
धन्यवाद दिव्या। जो मैं अभी कविता सुनाने जा रही हूँ वो बाल कविता है और मैं, मैंने देखा है कि जब मैं छोटी थी और अभी जब मेरा बेटा भी छोटा है तो वो गणतंत्र दिवस और स्वतंत्रता दिवस में वो अंतर नहीं कर पाते हैं बच्चे।
जी।
तो इस कविता में मैं ये बताना चाहती हूँ कि स्वतंत्रता दिवस के दिन हमारा देश आज़ाद हुआ और जिस दिन हमारा गणतंत्र या संविधान बना वो गणतंत्र दिवस कहलाता है, क्योंकि उस दिन स्वतंत्रता हमें सच्चे अर्थों में प्राप्त हुई है। इसीलिए सरल भाषा में गणतंत्र का अर्थ और महत्व समझाने का प्रयास मैंने इन पंक्तियों के माध्यम से किया है। इसीलिए ये कविता मैं बच्चों को समर्पित करती हूँ।
स्वागत है, स्वागत है।
कविता का शीर्षक है आओ सीखें गणगान।
आओ करें गण का गुणगान, गणतंत्र की हम समझें शान। आओ करें गण का गुणगान, गणतंत्र की हम समझें शान।
हम समझे शान।
सन सैंतालीस में हुए आज़ाद, पचास में पाया पूरा सम्मान।
बहुत सही,
सन सैंतालीस में हुए आज़ाद, पचास में पाया पूरा सम्मान।
बहुत सही बात है।
हमारा अब अपना संविधान, देश नहीं अब रहा गुलाम। चुनते हैं हम अपना राजा, लगाम होती है संविधान से, संविधान में लिखे जो उपबंध हैं उनके तहत।
बहुत सही,
सबको है अधिकार समान, कोई खास हो या हो आम। सबको है अधिकार समान, कोई खास हो या हो आम। मिलजुल कर लेते हैं निर्णय, सहमति से होते सब समाधान। मिलजुल कर लेते हैं निर्णय, सहमति से होते सब समाधान, बने विधान। गणतंत्र का बस यही अर्थ है, सभी सबल हों बड़े देश का मान। सभी सबल हों बड़े देश का मान।
बहुत सही,
धन्यवाद।
बहुत अच्छी बातें बताई आप।
बहुत बढ़िया कविता।
आप सभी की भावनाएँ जो इन कविताओं के माध्यम से हम सबके समक्ष आई, उनसे इनकार नहीं किया जा सकता और हम सब इन्हीं भावनाओं के साथ पलते हैं, बढ़ते हैं और यहाँ तक पहुँचते हैं। और इस दिन विशेष पर इन सब भावनाओं को याद करने का हमारा तरीका ज़रूर अलग-अलग होता है और हमें विश्वास है कि इस गोष्ठी के माध्यम से हमारी सभी श्रोता बहनें जुड़ेंगी इन बातों से और आगे बढ़ेंगी। एक बार फिर से शुभकामनाएं आप सबके साथ सभी श्रोता बहनों को देते हुए धन्यवाद।